नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Defence Officers Academy के यूट्यूब चैनल पे और आज फिर एक नई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ हम आपके सामने प्रस्तुत हैं। आज की जो वीडियो है दरअसल ये आप सभी की तमाम क्वेरीज पर बेस्ड है। बहुत सारे बच्चे और इवन बच्चों के पेरेंट्स भी हमसे ये पूछ रहे थे कि sainik school का जो एग्ज़ाम हुआ था ट्वेंटी जनवरी को, उसका रिजल्ट आखिर कब तक आएगा। और ये बहुत ज़्यादा जिज्ञासा है सभी के मन में कि रिजल्ट की जो डेट है वो कब अनाउंस होगी या फिर रिजल्ट किस तारीख को पहुंचेगा। इन सब चीज़ों पर हम अपनी बात को आगे बढ़ाएं उससे पहले सबसे ज़रूरी आपके लिए जानना है कि जो sainik school का एग्ज़ाम है उस एग्ज़ाम में आज तक किस तरीके से प्रोसीजर्स का पालन किया जाता था और रिजल्ट तकरीबन कितने समय के बाद दे दिया जाता था। और उनसे भी पहले आपको ये जानना होगा कि जो sainik school का एग्ज़ाम है इसमें कितने कैंडिडेट्स हिस्सा लेते हैं और उनका रिजल्ट प्रिपेयर करने के लिए कितना समय अक्सर all India Sainik school society लेती है। तो कुछ डेटा की यहाँ पर मैं बात करूंगा और डेटा लास्ट ईयर से भी ड्रिवन रहेंगे। आपको पता है कि जब हम sainik school की बात करते हैं तो एंट्रेंस एग्जाम दो स्तर से होता है, यानी कि दो क्लासेस हैं जिनमें आपको एंट्री लेवल पर sainik school में जाने का मौका मिलता है। एक है क्लास सिक्स्थ और एक होती है क्लास नाइन्थ। दोनों ही क्लासेस के लिए एग्जाम का पैटर्न क्या है और उसमें आपको किस तरीके से क्वालिफाई करना होता है, ये सारी की सारी सूचनाएं हमने पहले ही कुछ प्रीवियस वीडियोस के माध्यम से आपको दी हुई हैं। Defence Officers Academy के यूट्यूब चैनल पर ही आपको sainik school की कट ऑफ की पूरी जानकारी, ई काउंसलिंग की प्रक्रिया से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण बातें और जो sainik school सोसाइटी के अंतर्गत आने वाले सैनिक स्कूल्स हैं उनमें कौन-कौन से sainik school अच्छे माने जाते हैं, इनको लेकर के एक डिटेल्ड वीडियो हमेशा आपको अवेलेबल मिलेगा। तो इस तरीके से जो बाकी की जानकारी है वो तो आपको वीडियोस के माध्यम से हम दे चुके हैं। अभी हम बात करने वाले हैं सिर्फ एक टॉपिक पे, वो है रिजल्ट का। तो क्लास सिक्स्थ की अगर मैं बात करूं तो पिछले साल के डेटा के लिहाज से तकरीबन 1.50 लाख यानी कि 1.5 लाख के करीब कैंडिडेट्स थे जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया था। क्लास नाइन्थ एंट्रेंस एग्जाम के लिए 50 के यानी कि 50,000 के करीब स्टूडेंट्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। Now if we talk about the available seats for the class sixth, तो लास्ट ईयर के जो डेटा है उस हिसाब से हमें 5000 के करीब सीट्स क्लास सिक्स्थ में फिल करनी थी, जबकि क्लास नाइन्थ के लिए 390 के करीब सीट्स को हमने फिल करना था। ये जो डेटा है ये लास्ट ईयर का है। अगर मैं इस साल की बात करूं तो अनुमान के हिसाब से मोर और लेस इतने ही बच्चे इस साल भी हैं जिन्होंने क्लास सिक्स्थ का एग्जाम दिया है और लगभग यही एक नंबर है जो हमें क्लास नाइन्थ के लिए एग्जाम देने वाले बच्चों का देखने को मिलता है।
अगर मैं बात करूं इस साल की सीट्स की तो क्लास सिक्स को लेकर के इस साल सीट्स की संख्या है 2970, जो कि सब्जेक्ट टू चेंजेस भी है। तो ये इस साल की है, this year for class six these seats have to be filled by the examination process. And if I talk about class 9th, then total 697 seats should be filled this year. तो ये इस साल की क्लास नाइन्थ की सीट्स हैं। तो ये तो रही नंबर ऑफ कैंडिडेट्स की तादाद की बात और कितनी सीट्स भरनी है उनकी बात। अब बात करते हैं कि रिजल्ट आखिर कैसे रिलीज किया जाता है sainik school के द्वारा। तो आज से पहले तक का जो प्रोसीजर रहा था उसमें आपको एग्जाम होने के तकरीबन पंद्रह दिन के बाद एक प्रोविजनल आंसर की प्रोवाइड कर दी जाती है, यानी कि आप उस आंसर की के माध्यम से अपने दिए गए रिस्पॉन्सेज का आकलन करके कम से कम ये जान सके कि आपकी जो रेंज है वो क्या बन रही है, आपको कितने मार्क्स इसमें मिल रहे हैं। और अगर किसी आंसर में आपको आपत्ति हो तो उसके लिए भी एक ठीक ठाक समय दिया जाता है और आप अपनी आपत्ति को एक खास प्रोसीजर से दर्ज कर सकते हैं। इस प्रोविजनल आंसर की के रिलीज हो जाने के बाद कुछ ही हफ्तों में जो फाइनल आंसर की है वो रिलीज की जाती थी और फिर sainik school का ऑल इंडिया रिजल्ट आ जाता था और इसके बाद आपकी शुरू हो जाती थी ई काउंसलिंग की प्रक्रिया। तो इस साल ट्वेंटी एट्थ ऑफ जनवरी इस दिन एग्जाम हुआ है और अभी तक जो प्रोविजनल आंसर की है वो मौजूद नहीं है। आप इसको एनटीए की वेबसाइट पर भी चेक कर सकते हैं और ऑल इंडिया sainik school इसकी वेबसाइट पर भी चेक कर सकते हैं। लेकिन अगर वो पंद्रह दिन के भीतर नहीं आई है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो और डिले होगी। कहने का मतलब यह है कि फरवरी का महीना खत्म होते होते आपको आंसर कीज मिल जाएंगी और इन आंसर कीज के आने के बाद जो जो एक टाइम लिमिट दी जाती है ताकि आप अपने आंसर्स को चेक कर सकें, उनमें जो आपको गलतियां दिखती हों, जो sainik school की तरफ से प्रोविजनल आंसर की प्रोवाइड की गई उसमें अगर कोई गलती दिखती हो तो आप अपना रिस्पॉन्स भी दायर कर सकते हैं। उन सब के बावजूद हद से हद एक से दो हफ्ते के भीतर फाइनल आंसर की आपके पास अवेलेबल हो जाती है। और इस आधार पर अगर मैं देखूं कि फरवरी का महीना खत्म होते होते अगर आंसर की अवेलेबल हो जाएगी तो एनी how मार्च के महीने में आपका रिजल्ट आ ही जाएगा। लेकिन अब सवाल दरअसल यह है कि मार्च के महीने में रिजल्ट कब आएगा। तो सबसे ज्यादा संभावना देखिए, रिजल्ट आने के बाद भी sainik school के एडमिशन की प्रक्रिया में बहुत सारी चीजें होती हैं। आपका रिजल्ट आ जाने के बाद ई काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू होती है और ई काउंसलिंग की जो प्रक्रिया है उसमें भी आपको कई सारे राउंड्स देखने को मिलते हैं। पिछले साल के अनुभव के आधार पर हमने पाया है कि लगभग जून के महीने तक या जुलाई के महीने तक भी ई काउंसलिंग की प्रक्रिया चल ही रही थी। तो इस लिहाज से अगर रिजल्ट आने में डिले होगा तो टोटल एकेडमिक सेशन के एडमिशन में भी डिले हो सकता है। लेकिन sainik school एक जिम्मेदार संस्था के तौर पर ऐसा नहीं करेगा। तो कुल मिलाकर के हमारा जो प्रेडिक्शन है कि sainik school का रिजल्ट मार्च फर्स्ट वीक और अधिक से अधिक डिले होने पर सेकेंड वीक तक आपके सामने आ ही जाएगा। तो ये तो रही रिजल्ट की बात जो कि आपको मार्च फर्स्ट नहीं तो सेकेंड वीक यानी कि मिड मार्च तक देखने को मिल जाएगा। मगर उसके बाद जो ई काउंसलिंग की प्रक्रिया है और जो कट ऑफ का अनुमान हमने आपको दिया है वो सब कुछ भी जानना जरूरी है, खासतौर पर पहली आंसर की आने के बाद। अगर आपकी फर्स्ट आंसर की के अनुसार कुछ खास नंबर आते हैं और उन नंबर को आप चेक करना चाहते हैं कि ये सिलेक्शन मेरा करवाएंगे या नहीं, तो उसके लिए आप हमारा कट ऑफ से रिलेटेड जो sainik school की कट ऑफ क्या रहेगी ये वीडियो है, इसे ज़रूर देखिएगा। और अगर आप लगता है कि सिलेक्शन की कगार पर हैं तो फिर आपको ज़रूरत होगी ई काउंसलिंग की प्रक्रिया को जानने की, और इसके लिए आपको हमारे ही वीडियो जिसमें ई काउंसलिंग की प्रक्रिया को हमने समझाया है उसको भी देखना पड़ेगा। और उसके साथ ही साथ जब ई काउंसलिंग की प्रक्रिया में आप अपने सैनिक स्कूल्स का चयन करते हैं तो फिर कौन सा sainik school रहता है बेहतर, उससे संबंधित भी एक वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिल जाएगा। आपको उसके आधार पर भी अपना ज्ञानवर्धन करना पड़ेगा। अब पूरी तरीके से इन्फॉर्म्ड ओपिनियन जब आप बना लेंगे उसके बाद ही आप फाइनली sainik school और अपने हिसाब से जो बेस्ट sainik school है उसमें एडमिशन के लिए एलिजिबल रहेंगे और आप एक बेहतर डिसीजन ले पाएंगे। तो ओवरऑल रिजल्ट को लेकर के हमारा यह मत है और उम्मीद करते हैं कि इसी के आधार पर जल्द ही sainik school का रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। आज का वीडियो इसी बात पर समाप्त होता है और फिर आपसे मिलेंगे एक नए वीडियो में, एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। आपकी जो भी क्वेरीज होंगी उनके आधार पर हम जरूर वीडियो बनाएंगे। So till then, all the best to all of you and bye bye.